नमस्कार, कैसे हैं आप? भारतीय राजनीति के सबसे शातिर राजनीतिज्ञ माने जाते हैं अब arvindkejriwal। कई बार केजरी ऐसा लगता है कि शरद पवार और लालू जैसे नेताओं को पानी पिला रहे हैं। arvindkejriwal वैसे शहरनुमा राज्य delhi के मुख्यमंत्री हैं, लेकिन पंजाब के मुख्यमंत्री अपनी तमाम सुविधाएं केजरी को सुपुर्द किए रहते हैं। तो पंजाब विधानसभा में भी इस पे बवाल मचता है। ये तब होता है जब पंजाब में विपक्ष में congress है और congress केजरी के सामने घुटने रोपे हुए है। लेकिन सवाल महत्वपूर्ण ये है कि अन्ना आंदोलन के माध्यम से भ्रष्टाचार के खिलाफ एक आंदोलन खड़के, खड़ा करके उत्पन्न हुए केजरीवाल कहां खड़े हैं? ऐसे दिखाई देता है कि केजरी मैदान में अब अकेले हैं, उनके साथ खड़े तमाम लोग मैदान छोड़ चुके हुए हैं। अन्ना आंदोलन में सबसे ज्यादा फंडिंग करने वालों में से एक शांति भूषण तो अब स्वर्ग सिधार गए, लेकिन शांति भूषण, उनके पुत्र प्रशांत भूषण, उनके कवि मित्र खासम खास कुमार विश्वास से लेकर के किरण बेदी और MEDIA के धुरंधर रहे आशुतोष, ये सब के सब अभी बाहर हैं। सबसे हम जिसके नाम से आंदोलन था वो खुद अन्ना ही बाहर है। तो क्या बाहर से ये तमाम लोग केजरी के लिए फील्डिंग कर रहे हैं? और एक शातिराना खेल ये खेला गया है कि केजरी चूंकि सिर्फ शहरनुमा राज्य delhi के मुख्यमंत्री थे तो इतने बड़े कद काठी वाले लोग उसमें समा नहीं सकते, इसीलिए केजरी के पक्ष में ये सब बाहर रहकर फील्डिंग करेंगे। क्या ये कपोल कल्पना है या इसके पीछे का बड़ा खेल है? प्रशांत भूषण सबसे पहले अलग होने वालों में से एक हैं, लेकिन प्रशांत भूषण को कभी आपने केजरी के खिलाफ कोई बयान देते सुना? delhi सरकार के खिलाफ? केजरी के भ्रष्ट मंडलियों के लिए सबसे बड़े काल बने हुए हैं ईडी के डायरेक्टर संजय मिश्र। संजय मिश्र ही वो शख्स है जिसके कारण केजरी का डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया जेल में सांसें गिन रहा है, तड़प रहा है, फड़फड़ा रहा है, बीवी के बीमारियों के बहाने बना बना करके भी बाहर नहीं निकल पा रहा। सिसोदिया वो जिसके लिए केजरी ने यूं न्यूयॉर्क टाइम्स की तस्वीरें उठाकर कही थी कि धरती का सबसे काबिल शिक्षा मंत्री है सिसोदिया, इसकी गवाही न्यूयॉर्क टाइम्स दे रहा है। ऐसा फरेब करने वाले arvindkejriwal के सबसे बड़े सिपा सालार सिसोदिया जेल में हैं। सुप्रीम कोर्ट तक से जमानत नहीं मिल रही है। बार बार high court ने उस मक्कारी के बाद भी जमानत रिजेक्ट कर दी जिसमें सिसोदिया की बीबी को बहुत बीमार बता करके जमानत लेने की कोशिश की गई। इसके साथ केजरी का खासम खास स्वास्थ्य मंत्री, जिसके लिए मोहल्ला क्लिनिक का निर्माता निर्देशक जिसे पेश किया गया, वो सत्येंद्र जैन। सत्येंद्र जैन तिहाड़ मंत्री भी हुआ करता था और तिहाड़ जेल से अय्यासी की उसकी तस्वीर सामने आई तो बवाल मच गया। वो वीडियो आई जिसमें तिहाड़ वो अपने अंग प्रत्यंग में मालिश करवा रहा। सत्येंद्र जैन जब तक ये मालिश मौज ले रहा था तब तक तो ठीक था, लेकिन जो ही ये वीडियो वायरल हुई, सख्ती हुई, उसके बाद सत्येंद्र जैन बीमार होने लगा। पैंतीस पैंतीस किलो सोचिए वजन उसका कम हो गया। किसी आम आदमी के 35 किलो वजन यदि कम हो जाए तो उसका क्या हाल हो। हाल उसका भी वही हुआ, लेकिन वो किसी सरकारी अस्पताल, delhi के सरकारी अस्पताल में ही भर्ती होना चाहता है, चाहता रहा और सरकारी अस्पताल में ही रहा। इसके लिए केजरी के पक्ष में वकालत करते रहे प्रशांत भूषण और congress पार्टी के अभिषेक मनु सिंह। लेकिन उसके बाद भी वो बहुत राहत नहीं दिला पाए। इतना तो दिला पाए कि हेल्थ ग्राउंड पे उसे जमानत दिलवा दी। कहने का मतलब ये कि केजरी का पूरा कुनबा जेल में जा रहा है जो आंदोलन के समय एक्टिव था। जो बाकी बाहर हैं वो बाहर रह करके क्या कर रहे हैं। सबसे पहले यदि आप प्रशांत भूषण को ही समझिए तो प्रशांत भूषण की सुप्रीम कोर्ट में याचिका संजय मिश्र को हटाने को लेकर के है। ईडी डायरेक्टर संजय मिश्र सबसे ज्यादा केजरी के लिए ही काल बने हुए हैं। वैसे वो काल तो congress के लिए बने हुए हैं। मां बेटा दोनों जमानत पे चल रहा है नेशनल हेराल्ड केस में, सोनिया और राहुल दोनों। दामाद वाड्रा भी जमानत पे ही चल रहा है। जमानत पे ही लालू यादव और उसका पूरा कुनबा चल रहा है, लेकिन जेल में तो सिर्फ केजरी के चेले हैं। तो केजरी के इन चेलों को जेल से निकालने के लिए संजय मिश्र का ईडी के डायरेक्टर पद से हटना बहुत जरूरी है। प्रशांत भूषण वो शख्सियत जिसकी सुप्रीम कोर्ट में तूती बोलती है। प्रशांत भूषण जिसने बार-बार सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की अवमानना की। जस्टिस बोबडे आपको याद होगा, चीफ जस्टिस जब थे तो प्रशांत भूषण ने उनकी मानहानि की थी तब के मुख्य न्यायाधीश की। उनकी मोटरसाइकिल को लेकर के, तरह-तरह के चीजों को लेकर के उनकी मानहानि की। और जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा माफी मांग लीजिए तो प्रशांत माफी नहीं मांगे। अंत में उनके ऊपर केस चला और सुप्रीम कोर्ट की इतनी हैसियत नहीं हो पाई। सुप्रीम कोर्ट को प्रशांत भूषण सुप्रीम कोर्ट ने प्रशांत भूषण को एक रुपए का सज की सजा दी। सोचिए, मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई सजा की कोई मिसाल भी होगी। और सुप्रीम कोर्ट को औकात प्रशांत भूषण ने यूं एक रुपए का सिक्का देते हुए दिखाया, अपने वकील राजीव धवन को वो पैसे देते हुए। इससे साफ लगता है कि प्रशांत भूषण जैसे लोगों का सुप्रीम कोर्ट में कद कितना बड़ा है। तो अब कल्पना कीजिए कि प्रशांत भूषण जैसे कद्दावर वकील को केजरी अपनी टीम में क्या जगह दे पाएंगे। तो क्या केजरी अभी उस लायक नहीं है, इसीलिए प्रशांत भूषण बाहर हैं, बाहर दिखने के लिए और फील्डिंग उनके लिए कर रहे हैं? यदि बात और आगे जाए तो समझ में आएगा कि संजय मिश्र के खिलाफ ये मुहिम चलाने वाले मुख्य कर्ता धर्ता प्रशांत भूषण आखिर लड़ाई किसके लिए लड़ रहे हैं। इस पूरे मामले में असली खिलाड़ी अन्ना। अन्ना इतने बड़ बोले, हर मामले में MEDIA अपनी नाक माइक में घुसेरने वाले अन्ना एकाएक केजरी के चीफ मिनिस्टर बनने के बाद से गायब क्यों है? अन्ना कभी भी मुखर होकर के केजरी के खिलाफ क्यों नहीं आए? जिस केजरीवाल को अन्ना ने अपना अपना छतरी दी, बुढ़ापे होने, बुढ़ापा होना, क्योंकि भारत में बुजुर्गों का बड़ा सम्मान होता है, तो यह सम्मान अन्ना को इसीलिए मिला क्योंकि उनकी सादगी और उनकी उम्र थी। केजरी ने गांधी की तरह इस्तेमाल किया, जैसे नेहरू ने गांधी का इस्तेमाल किया, वैसे केजरी ने इस्तेमाल किया अन्ना का। अन्ना बाहर हो गए पार्टी से, अन्ना अलग चले गए, अपनी मंदिर में फिर अन्ना बैठ गए, लेकिन केजरी के खिलाफ कभी मुखर हुए क्या? जिस केजरी को उन्होंने एक प्रतीक बना करके, भ्रष्टाचार के खिलाफ एक प्रतीक बना करके पेश किया, वो केजरी का पूरा कुनबा बेईमानों का एक गिरोह बन गया। उसके डिप्टी सीएम जेल में है जिसे जमानत नहीं मिल रही है सुप्रीम कोर्ट तक से, उसका स्वास्थ्य मंत्री जेल में है, जमानत नहीं मिल पा रही है, छह से ज्यादा उसके मंत्री जेल होकर के आ चुके हैं। अन्ना ने मुंह नहीं खोला। लेकिन इसी अन्ना ने जब भारत सरकार की तरफ से दिल्ली सरकार के पर कतरे गए, या यूं कहे कि फरफराते arvindkejriwal के ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार जब छीन लिया गया, तो अन्ना बिलबिला गए। तो सवाल यह है कि अन्ना बाहर से क्या फील्डिंग अब भी केजरी के लिए कर रहे हैं? क्या एक पूरी परियोजना है? ऐसा ही नाम एक आनंद कुमार का था। आनंद कुमार बहुत अच्छे ऑरेटर थे। प्रोफेसर आनंद कुमार भी इस लिस्ट से, इस परिदृश्य से गायब हैं। अक्सर होता है कि जब कोई पार्टी छोड़ता है, किसी से बुरा व्यवहार होता है, तो उसके लिए मुखर हो जाते हैं, लेकिन केजरी गैंग के लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? बात यही तक नहीं है, यदि कुमार विश्वास के लिए भी जाएंगे तो कुमार विश्वास ने पार्टी के फाउंडर में से हैं। इन सब में कुमार की बड़ी भूमिका है। कुमार एक प्रोफेसर की अपनी नौकरी छोड़ करके आए। लेकिन कुमार कुछ भी कह ले, इस आंदोलन ने उन्हें बहुत कुछ दिया है। अथाह पैसा, रुतबा, इस आंदोलन से पहले केजरी कुमार विश्वास को बहुत कम लोग जानते थे। मैं खुद कुमार विश्वास को अन्ना आंदोलन से पहले नहीं जानता था। उनकी एक कविता तो सुनी थी, लेकिन ये नहीं जानता था कि कौन कुमार विश्वास है, किसने लिखी है। लेकिन कुमार विश्वास की लोकप्रियता इसी आंदोलन से हुई। कुमार को भी वो पद, वो कद, उन्हें हमेशा लगा कि वो केजरीवाल के पैरेलल के हैं। तो उस जगह पे मैं हमेशा कहता हूं कि ऐसा मंदबुद्धि का एक व्यक्ति जो मनीष सिसोदिया जैसा व्यक्ति था, जो उसका डिप्टी हो पाया, यहां कुमार विश्वास भी समा नहीं सकते थे। कुमार ने भी पार्टी छोड़ दी। ऐसे कई मन से उन्होंने बौना तो कहा केजरीवाल को, लेकिन उस कदर मुखर होकर के कभी सामने नहीं आए। एक नाम आशुतोष का है। आशुतोष मस्करा बन गया। आशुतोष पूरी जिंदगी अपने मैट्रिकुलेशन के बोर्ड में जो नाम होता है आशुतोष कुमार गुप्ता, उसे छुपाया और पूरी पत्रकारिता में उसने अपना नाम आशुतोष रखा। मूल नाम जो उसके पासपोर्ट में है, जो उसके मैट्रिक के सर्टिफिकेट पे है, उसे हटाकर MEDIA में उसका नाम आशुतोष आया। आशुतोष कुमार गुप्ता कहीं खो गया। लेकिन इस आशुतोष ने अपनी पूरी पत्रकारिता बेच दी arvindkejriwal के सामने भी। अन्ना आंदोलन पर उसने एक अन्ना क्रांति किताब लिख दी और इसी आशुतोष ने पूरी सेवा अपनी सुपुर्द केजरीवाल की कर दी। आईबीएन सेवन का उस समय एडिटर हुआ करते थे और पूरा बुलेटिन अपने रिपोर्टरों को झोंक करके अन्ना आंदोलन के पक्ष में करने का किया। बाद में जब इससे भी पेट नहीं भरा तो आशुतोष नौकरी छोड़ करके कूद गए जब केजरी जीत गए delhi में। तो इस उम्मीद में कि अब केजरीवाल को राज्यसभा के में कुछ लोगों को भेज सकते थे, आशुतोष को लगा कुमार विश्वास बाहर हो गया है तो कोई और ऐसा नाम तो है नहीं, ना कोई बड़ा पत्रकार है, ना कोई ऐसा विद्वान व्यक्ति है, तो राज्यसभा तो ऐसे ही लोग जाते हैं, पढ़े लिखे लोग जाते हैं, पत्रकार जाते हैं, कवि जाते हैं, शायर जाते हैं। लेकिन चालाक arvindkejriwal ने उसके जगह पे दो गुप्ता जी का चयन किया और अपने एक लठैत का चयन कर लिया। उस गुप्ता जी में आशुतोष का नाम नहीं आया जिसने अपने पूरे चरित्र का को सौदा कर लिया, जिसने चुनाव लड़ने में अपना नाम चांदनी चौक से ये मानते हुए कि बनियों का इलाका है, अपने नाम के आगे उसने आशुतोष गुप्ता रख लिया। अपने आप का ऐसा चरित्र हनन करने वाला आशुतोष पार्टी से बाहर हो गया जब उसे राज्यसभा नहीं। लेकिन क्या कभी आपने आशुतोष को केजरीवाल के खिलाफ मुहिम चलाते देखा, कोई पत्रकारिता करते देखा? अभी भी बैकडोर से आशुतोष केजरी के लिए काम करते हैं। तो क्या ये केजरी स्टाइल ऑफ politics है कि केजरी को छोड़े हुए लोग, वो तमाम लोग जो बाहर से खेल खेल रहे हैं, राजनीति का एक खेल जो केजरी खेल रहे हैं वो बेहद निराला है।
केजरी के कुनबे से बाहर गए लोग क्या बाहर से केजरी के लिए फील्डिंग कर रहे हैं? इसलिए कि केजरी के पास अभी delhi का शहरनुमा राज्य है, देने के लिए जितना बड़ा कद प्रशांत भूषण, शांति भूषण, कुमार विश्वास, आशुतोष और अन्ना का रहा, वो केजरी के पास था नहीं। क्या ये एक रहस्यपूर्ण बिखराव है जो सही मायने में केजरी के लिए बाहर से फील्डिंग कर रहे हैं? कोई ईडी के डायरेक्टर को हटाने के लिए, कोई मोदी सरकार का चरित्र हनन करने के लिए, और जब कभी भी केजरी पर हमला होता है तो अलग ढंग से खेल खेलने के लिए। क्या congress को केजरी की ये राजनीति समझ आ रही है या फिर congress को, congress और तमाम लोग कुमार विश्वास की तरह ही केजरी को बौना ही समझ रहे हैं? क्या ये बौना उतना बौना है जितना बनता हुआ दिखाई दे रहा है कि 36 नंबर का शर्ट पहनने के बदले 46 नंबर का शर्ट पहन करके खुद को बौना साबित कर रहा है? राजनीति का ये बौना बड़ा खिलंदर दिख रहा है। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा? कंटेंट यदि पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर करें, और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसे सब्सक्राइब करें, क्योंकि ज़्यादातर लोग अनसब्सक्राइब होकर देखते हैं। आपका सब्सक्राइब करना हमारे और हमारी टीम के लिए बेहतर होता है, हमारा उत्साह वर्धन करता है। तो कम से कम चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपनी क्षमता के हिसाब से हमारी मदद ज़रूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।